साथियों, मोदी की गारंटी क्या होती है, इसका उदाहरण वन रैंक वन पेंशन यानी OROP, ये सब जानते हैं। Congress ने चार दशक तक हमारे सैनिकों की बात नहीं सुनी। सब कुछ कुर्बान कर देने के उसका जज्बा लेकर देश की सेवा करने वाले सैनिक Congress के रवैये से परेशान थे। सिर्फ 500 करोड़ रुपए किनारे रखकर Congress ने हमारे सैनिकों से झूठ बोलना, वन रैंक वन पेंशन लागू करने के झूठी गारंटियां देना, गुमराह करना, भ्रमित करना, आंख में धूल झोंकना, बेईमानी से काम करते रहे। 500 करोड़ रुपए में वन रैंक वन पेंशन संभव ही नहीं था, उनको भी पता था। मोदी ने देश के हर सैनिक परिवार को वन रैंक वन पेंशन लागू करने की गारंटी दी थी। हमने इसे डंके की चोट पर लागू किया। देश भर के पूर्व सैनिकों को OROP के तहत सत्तर हजार करोड़ रुपए ये मेरे पूर्व सैनिकों को मिल चुके हैं। मेरे परिवारजनों, आज, आज के नौजवानों के लिए ये जानना जरूरी है कि Congress ने हमेशा देश की सुरक्षा के साथ खिलवाड़ किया है। आजादी के बाद देश के सबसे पहले घोटालों में, जो सबसे पहले घोटाले हुए उसमें से एक घोटाला जो Congress ने शुभारंभ किया था, वो सेना से ही घोटाला करके शुभारंभ किया था। एक Congress ही थी जिसने देश की सेना को विदेशी हथियारों पर निर्भर रखा था। सीमा पर तैनात हमारे सैनिकों को Congress ने बेहतर सुविधाओं से वंचित रखा। आतंकी हमारे सैनिकों के सिर काट करके ले जाते थे और Congress सरकार हाथ पे हाथ रख करके बैठी रहती, बयान दे करके छूट जाती थी। देश में आतंकी हमले होते थे, Congress के लोग विदेशों से मदद मांगने के लिए गुहार लगाते थे। लेकिन आज का भारत नया भारत है। आज की सेना आतंकियों को उन्हीं की भाषा में जवाब देती है, करारा जवाब देती है, घर में घुसकर जवाब देती है। आज सीमा पर तैनात हमारे सपूतों को आधुनिक सुविधाएं दी जा रही हैं। आज सेना को मेड इन इंडिया अस्त्र शस्त्र दिए जा रहे हैं। ये भाजपा सरकार ही है जिसने सैनिक स्कूलों में तीनों सेनाओं में बेटियों की भर्तियों के लिए दरवाजे खोल दिए हैं। अब हमारी बेटियां भी सेनाओं में अफसर बन सकती हैं और अग्रिम मोर्चों पर तैनात हो सकती है।